गलती। रेल पटरी पर भागम भाग अपनी मंजिल की ओर सन्नाटे को पीछे छोड़ती हुई बढ़ती रेल। मकान, खेत और खलिहान आता फिर जाता। चंदा पास बैठे स्त्री पुरुष के जोड़े को ध्यान से देख रही थी। वे दोनों किसी संभ्रांत परिवार के लग रहे थे। उनमें से दोनों में से पत्नी ने पूछा, बहन, तुम्हें कहाँ तक जाना है? चंदा थकी हुई थी, परंतु अजनबी मुसाफिरों की अपनत्व भरी बातें उसके कानों में रस घोल रही थी। उसने जल्दी में कह दिया, मुंबई। उसे पता था घर में सास को मुंबई जाने के लिए किस तरह समझाया मनाया था। जब सास ने कहा था, अकेली जाओगी क्या नई बहू? यदुमा को पता है क्या? चंदा ने कहा था, जी, उनको पता है, उन्होंने ही मुझे अकेले आने को कहा है। आपको तो मालूम है माँ जी, उनको खाना बनाने में कितनी दिक्कत होती है। क्या मैं चली जाऊँ? सास ने कहा, क्या कहूँ, जैसी तुम्हारी इच्छा। वैसे भी तुम नए जमाने की बहू हो, हमसे अधिक पढ़ी लिखी हो, जाओ, अगर सोच लिया है। तभी पास वाली सहयात्री ने पूछा, मुंबई किस जगह जाना है आपको? उसका सहज सा जवाब था, पाली हिल। लेने कौन आएगा? जी मेरे पति आएँगे। वो क्या है ना, मैं मुंबई पहली बार जा रही हूँ। ओह, तब तो आपका साथ अच्छा मिल गया, स्त्री बोली। स्त्री ने उससे कहा, आपको कुछ भी चाहिए तो बेझिझक कहना। चंदा उसके अनौपचारिक व्यवहार से खुश थी। रात अधिक हो गई थी। सभी यात्री अपने अपने बिस्तर लगाकर सोने चले गए। सुबह तकरीबन नौ बजे जब चंदा की नींद खुली, तब उसकी स्थिति बड़ी ही भयानक और अजीब सी हालत में थी। उसने देखा कि वह स्त्री कुछ कह रही है, लेकिन वह जवाब नहीं दे पा रही थी। वह स्त्री ज़ोर ज़ोर से हंस रही थी। वे दोनों उसे चलाकर ले जा रहे थे, जैसे किसी रोगी को घेर कर ले जाते हैं। जैसे ही रास्ते में कोई मिलता तो वे उसे दोनों तरफ़ से पकड़ लेते। उसके बर्ताव से लग रहा था कि किसी भयंकर रोगग्रस्त रोगी को जाँच के लिए ले जा रहे हैं। कुछ दूर चलने पर उन्होंने चंदा के हाथ पैर बांधकर एक गाड़ी में डाल दिया। उसके बाद चंदा ने खुद को ऐसी जगह पाया जहाँ कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। कुछ देर बाद जब उसे होश आया तो वह एक अंधेरे कमरे में बंद थी। बाहर एक रोशनदान से रोशनी उसके मुँह पर पड़ रही थी। दो मोटी मोटी महिलाएँ मुँह में पान चबाए उसके पास आई। उनके होठ पान की लाली से सुर्ख थे। उनके व्यक्तित्व व व्यवहार की झलक से वे अकुलीन व अमर्यादित लग रही थी। बोली, क्यों री, आ गई महारानी हमारे पास आखिर?
उसने थोड़ा होश संभाला और पूछा, मैं कहाँ हूँ? तुम नौसीन बानो के कोठे पर हो, समझी लड़की? उस महिला ने कहा। मैं यहाँ कैसे पहुँची? चंदा ने पूछा। तुम्हें मैंने दो लोगों से पैंतालीस से पचास हजार में खरीद लिया है, समझी? ज़्यादा दिमाग मत लगाना तुम, उस महिला ने कहा। यह बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी कि वह यहाँ कैसे पहुँची। उसने कहा, मुझे यहाँ कौन लाया है, बस मुझे इतना बता दो। क्या करना है तुम्हें, बस अभी यहीं रहना है तुम्हें, उस महिला ने कहा। अपने नसीब पर रोती चंदा यदुमा को याद कर रही और जोर जोर से रोती रही। इधर यदुमा पूरी रात उसे फोन करता रहा। उसका फोन बार बार स्विच ऑफ जा रहा था। वह सुबह तक फोन करता रहा, किंतु कोई जवाब नहीं मिला। उसने घबराकर पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा दी। इधर चंदा अपनी अनभिज्ञता और नासमझी को कोस रही थी। यह सोचकर वह जोर जोर से रोने लगी। रात के सन्नाटे में उसके कमरे का दरवाज़ा खुला। एक पुरुष उसके कमरे में दाखिल हुआ। चंदा को मालूम था वहाँ उसे बचाने वाला कोई नहीं है, अब उसका बचना नामुमकिन ही है। यह सोचकर वह जोर जोर से रोने लगी। उसे दुखी देखकर ग्राहक ने पूछा, तुम क्यों रो रही हो, इतनी दुखी क्यों हो? उसने कहा, मुझे स्त्री पुरुष का एक ठग जोड़ा यहाँ ले आया था। उन दोनों ने मुझे फंसाया और इस कोठे में डाल दिया। मेरे पति बहुत परेशान हो रहे होंगे। कृपया अपना फ़ोन दे दीजिए ताकि मैं उनका नंबर डायल करके उन्हें सब कुछ बता सकूँ। वह कोठे का ग्राहक था, पर अच्छा आदमी था। उसने चंदा को अपना फ़ोन दे दिया। उसने अपने पति को कॉल कर सारी बातें बता दी। वहाँ का पता और वहाँ की स्थिति की जानकारी तो ग्राहक ने उससे बता दी। उसके पति यदुमा ने तुरंत वहाँ आने के लिए एक ग्राहक का वेश बनाया और वहाँ पहुँच गया। उसे कोठे में हर तरह की लड़की दिखाई गई, किंतु वह तो चंदा को ढूँढने ही आया था। तभी मोटी महिला जिसे नौसीन बानो कहते थे, एक स्त्री को उसके पति के सामने लाई और बोली, यह लो, बिल्कुल नई दुल्हन कल ही आई है। उसे एक नज़र देखते ही उसका पति यदुमा उछल पड़ा, बोला, हाँ यही तो चाहिए जो मुझे पसंद है, चलो चलें। मुंह पर संतुष्टि का भाव का स्वर था। उसने हल्के से उसकी ओर देखा। चंदा घबरा रही थी। वह उसका हाथ पकड़कर कमरे में ले गया। वहां दरवाज़ा बंद था और दोनों घंटों रोते रहे।
चंदा यदुमा को रोते देख ढांढस बंधाया। उसने धीरे से पुलिस थाने में फ़ोन किया और सारी विस्तृत जानकारी उस स्थान की फ़ोन पर भेज दी। पुलिस ने पूछा, तुमने जाने से पहले पुलिस को सूचना क्यों नहीं दी? यहाँ अपराधी तुम्हें भी तो मार सकते थे। जी, मैंने सोचा पुलिस के वहाँ पहुँचने से मेरी पत्नी की बदनामी हो सकती थी और दूसरा कारण यह था कि मैं उसको अकेले आने के लिए कहा था और इसकी सज़ा मैं खुद को देना चाहता था, क्योंकि अनजान जगह मैंने ही उसकी जान दांव पर लगा दी थी। आखिर उसकी सज़ा मुझे ही मिलनी थी ना। यदि चंदा आज नहीं मिलती तो शक की सुई मुझ पर ही होती और मैं जेल में पड़ा रहता। चंदा यदुमा को एक टक देख रही थी। कहीं तो गलती उसने भी की थी, वह सोच रही थी। वह धीरे से बुदबुदाई, यदुमा, यह तुम्हारी ही गलती नहीं, मेरी भी गलती थी। दोस्तों, आजकल के माहौल को देखते हुए किसी भी अनजान सफ़र में औरतों को अकेले भेजना उचित नहीं है और अजनबी लोगों के साथ अपनों की तरह घुलना मिलना भी। धन्यवाद।